गुड मॉनिंग दोस्तों विल्कम टू माई टू चैनल पे आप सभी का स्वागत है अब नवस्ते इस चैनल पे आप सभी का स्वागत है आप सभी कैसे हो आसा खती बहुत ठीक से आप सबसे हैं जार है आप सबसे ही मेरे बिंगती है प्लीज बीडियो पूरा जरूर देखे और पसंद आए तो लाइक से रख में जरू कर देजी चैनल पे नए है तो तो पूरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूरिए गा दोस्तों हम खाना जो लेके जाते हैं पड़े रोज का काम है बत्त कोखला नहीं लेके आए भी है तो यहां यह लोग अच्छे से खा रहे हैं जो छोड़ देते हैं तुरंत खाने लगते हैं ओ त्यारे पैरे बत्तक हैं बहुत अच्छे लगते हैं तो कुछ लोग खा रहे हैं कुछ लोग भूम रहे हैं कुछ लोग पानी में आ गए हैं तो पानी में तैर रहे हैं तो खा पीके आ गए हैं पानी में तो यहां पर दोस्तों हम आ गए हैं घर पे केट खरियान का सीन है दोस्तों बहुत अच्छा लग रहा है बहुत बढ़िया हरा भरा है तो दोस्तों यहां जो बेल पत्र है यह भोलिनात को बहुत प्रिया है दोस्तों पत्र जड़ हो गया है पेर से और उसके बाद नई पत्ती निकली बहुत अच्छी लगती है यहां ज क्वाधी कर रही हैएम तुस्ट्टों आप में यह जो ढाते हैं बहुत अधितन हुआ 1912 जाते हैं तो आतीमी को चाल लग देते आके जिन को भूख लगती है वो आके भावी बारी से काथी लेगने बारी गहां अकरें वारी से खाती है जाते हुआ खे गाती हैं जाला साफ नहीं किये थे तो अपते मीं बार तो जाला साफ ही कर लें चाहिए तो साफ कर ले रहे हैं फटा-फट यह तो हम लोग का रूज का काम है जैसा घर हो लेकिन अपना घर तो साफ सुप्रा रखना चाहिए जितना हो सके साफ सफाइब करने चाहिए दोस्तों यह हम काला नमक है धुल के सुखवा के सिलबटे से हम पीछ लेते हैं कुछ लोग जो म जरूरत पड़ेगी तो पीछना नहीं पड़ता है बार बार को पीछना अच्छा नहीं लगता है तो जानके तो अच्छी चीज खाने चाहिए जो फायदा करें चाहिए तो दोस्तों आज हम पुरानी यादे नहीं कर रहे हैं यह हमारे नानी दादी की जमाने का चीज़े सरसो हलका सब भून के फिर हम पीछेंगे इसको गाउं के भासा में अब रभी लोग उप्टन के नाम से जानते हैं लेकिन गाउं में इसको बूकवा बोला जाता था तो अब तो बहुत कम लोग इसको करते हैं लेकिन हम पुरानी यादे आप सभी कि भी सेर कर रहे हैं जिसा और कमेंट मुझे जरूर बताएगा और गलती होगी तो माप कर दीजिएगा तो भून के थोड़े से हल्दी रुसरसों पीस लेते हैं पानी छोड़के पीसेंगे इतना महीन पीसेंगे उसके बाद में अपने हाथ पेर में लगाएंगे यह जो है निश्रली चीज है बहुत मुलायम इश्कीन कर देता है दोस्तों आप सभी लोग जरूर अपने घर में होंगी दादी नानी तो पूछीएगा तो अपने बच्ची को हाथ में लगाएंगे देखे दोनों हाथ के सब्सक्राइबर है दोस्तों कितना फरक हो गया मुलायम हो जाता अच्छा भी लगता है जिरू ट्राइब कीजे के दोस्तों हम बस इसके बाद लगा लेते फटा फट जाड़ू फिर आज हम बनाएंगे कड़ी प्याज वाली पकोड़ी की कड़ी दोस्तों तो खेत में प् सब्सक्राइब करते थे गास निकालते थे वीडियो चोड़ते थे देखें होंगे लेकिन आज फ़सल दैयार हुए बहुत अच्छा लग रहा तो आज हम बनाएंगे कड़ी पकोड़ी कड़ी दोस्तों किसे ले आए हुए हैं इसको इसी तरह काट लेते हैं काटके फिर ध प्याजपतलबला काटके तो फॉरत हल्दी निया जीरा चाली मेह vont डालके नमक पकोड़ी के लिए बना लेते हैं यहाँ तो तेल गरम हो गया तो बना ले हैं फिर यह कड़ी बनाने के लिए वेशन पानी भंग प्रसंद करते हैं तो इस तरह प्रकोडी बना के निकाल लिए हैं जटनी के साथ प्रकोडी खाली जीरा मेथी अरा मिर्श टमाटर करी पती यहां तड़के में छोड़ेंगे तो आप सब्सक्राइब ट्राइब कीजिए बहुत इच्छी कड़ी तरह नहीं तरह बनती है लोग प्रकोड़ा बुना गया अर्ची बाद में हम टमाटर एभी बूल लेंगे इहीं पे डाल देते हैं श्राव अनुसान मना से टमाटर गल जाए ला बुना जाए इसमें मसाले कुछ आइड करेंगे धनिया मिर्चा जीरा काली मिर्चे ही मसाला मनें रोज का रोटी जो अरा म है पैसे दवर टमाटर गल गया है तो दूंड़ा से भूल लेते हैं अच्छे से घृचर दी की नहीं दूस्त देखें अब मेरीले हम चाहरों से और death का सबड़िए हैं इसके बाद भादके पका लेंगे दोसके ध्यान देनियां कि मीडियम आज वी करigorी में तोड़ा तो इसको बीच-बीच में देखते रहे ना हम डार्क हो गया है तो तड़के लगा लेते तड़के मेहींग करी पत्ती मिर्चा जीरा यह हम तड़का में छोड़े हैं दोस्तों लगा लेते तड़का अब आप सभी को यह मारी प्याज वाली कड़ी की रिस्पी कर सी लगी तो